Hi friends, welcome to Gyanear. दोस्तों बात करेंगे PID के बारे में, पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ के बारे में कि भाई ये होती क्यों है, क्या लक्षण आते हैं महिला में और क्या ट्रीटमेंट दिया जाएगा, क्या सावधानियां रखना पड़ती है, कैसे आप इससे बच सकते हैं, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में, तो देखते रहिए। दोस्तों यहाँ पे हम बात कर रहे हैं PID के, तो बहुत सारी महिलाओं की ऐसी समस्याएं होती हैं जिनसे महिलाएं परेशान होती हैं। आपने एक चीज़ सुनी होगी, polycystic ovary syndrome PCOS। ऐसे बहुत सारी समस्याएं होती जिनमें महिलाओं के पीरियड्स इरेगुलर हो जाते हैं, महीना जो होता है टाइम पर नहीं आता है, ठीक है। तो उसी तरह से एक बीमारी होती है जिसे बोलते हैं PID, pelvic inflammatory disease. अब इसको समझ लेते हैं होता क्या है, नाम से क्लियर है भाई कि पेल्विक इन्फ्लेमेटरी जो हमारा स्केलेटल सिस्टम होता है उसका एक हिस्सा होता है दोस्तों, जहाँ पे होती है पेल्विक बोन, मतलब कि वो पेल्विक एरिया कहलाता है, ठीक है। तो इसी में सूजन वगैरह आ जाना, दर्द होना, इसलिए इसको पेल्विक इन्फ्लेमेटरी बोलते हैं। और एक प्रकार से ये लंबा चलता है तो इसे हम बीमारी भी कहते हैं। तो महिलाओं में नॉर्मल है और बहुत सारी महिलाओं में हो जाता है कभी ना कभी। तो ये तो जस्ट एक सूजन आती है महिला के प्राइवेट पार्ट्स में, सूजन आ जाती है, इन्फेक्शंस हो जाते हैं कुछ उनके यूटेरस में, उनके गर्भाशय में, फेलोपियन ट्यूब में और ओवरीज में। इन ये सारे के सारे जो भी ऑर्गन्स होते हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम के, इन सब में सूजन इंफेक्शन हो जाता है। और ये जो इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ है ये होने के कुछ कारण होते हैं, कारणों को समझ लेते हैं। देखो होता क्या है कि आ, कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं, जैसे कि गोनेरिया का इन्फेक्शन या क्लेमेडियल इन्फेक्शन, ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन की ग्रोथ हो जाती है। सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ हो सकती हैं कई तरह की, है ना, जो अनप्रोटेक्टेड सेक्स करते हैं या मल्टीपल पार्टनर्स चूज़ करते हैं, सेक्स इंटरकोर्स ज़्यादा होता है तो, या UID, या किसी ने मतलब कि कॉपर टी वगैरह कोई गर्भ निरोधक डिवाइस लगवा लिया है तो भी सूजन वगैरह आ जाती है। या किसी महिला का मिसकैरेज हो जाए, ठीक है ना, गर्भपात हो जाता है, तब भी PID डेवलप हो जाता है। उसके अलावा बहुत सारे और कारण हो सकते हैं, जैसे कि कुछ महिलाएं होती हैं जो कम उम्र में ही ज़रूरत से ज़्यादा सेक्सुअली एक्टिव हो जाते हैं या सेक्स बहुत ज़्यादा करते हैं, ठीक है, उनको भी होता है। या बोलो चाहिए अनहाइजीनिक कंडीशंस, कि अपने प्राइवेट पार्ट्स का साफ सफाई पर ध्यान ना दे पाना, ठीक है। एक चीज़ और होती है दोस्तों जिसे बोलते हैं डॉश करना। अब ये कई महिलाएं होती हैं डॉश करती हैं। डॉश क्या होता है कि आ, सोडा, बेकिंग सोडा या नींबू इनको पानी में मिक्स करके वो वेजाइना को साफ़ करते हैं तो जल्दी साफ़ हो जाती है, उसका मैल वगैरह निकल जाता है। इससे क्या होता है कि ये जो डूश करना होता है पानी में मिक्स करके, ये सब जो भी है इसको यूज़ करते हैं महिलाएं कई DIY की तरह। इससे क्या होता है, वेजाइना का, योनि का, बोलना चाहिए वल्वा का जो है पीएच गड़बड़ हो जाता है, उस वजह से भी वहाँ पे इन्फेक्शंस बढ़ने लगते हैं, रेडनेस आ जाती है, सूजन आ जाती है। तो ये जो PID है इसमें बस यही हो रहा है कि महिला के प्राइवेट पार्ट में जलन होना, सूजन होना और उसके साथ ही कुछ और सिम्टम्स आना, तो इसे बोलते हैं PID। इसके कोई लक्षण होते हैं विशेष, क्योंकि आदमी कंफ्यूज होगा कि भाई PCOS भी तो हो सकता है। तो इसका पहला लक्षण होता है इरेगुलर पीरियड्स, पेट के निचले हिस्से में महिला को दर्द होना और वो दर्द हमेशा ही थोड़ा थोड़ा होते रहना, बुखार आ जाना या सेक्स के टाइम पर दर्द ज़्यादा होना, ठीक है। तो अब यहाँ पे आती बात कि भाई PCOS कैसे अलग है। देखो PCOS की बात अगर करें, polycystic ovary syndrome, उसमें भी इरेगुलर पीरियड्स होते हैं, ये सब उसमें भी थोड़ा बहुत होता है। लेकिन PCOS में आपको सिस्ट बने दिखेंगे, ओवरीज के अंदर सिस्ट दिख जाती हैं। महिलाएं हैं, लड़कियां हैं, शादी से पहले या शादी के बाद या प्रेगनेंसी के दौरान ये प्रॉब्लम डेवलप हो सकती है। सिर्फ इन्फेक्शंस और इन्फ्लामेशन हो जाती है उनके प्राइवेट पार्ट में, पेल्विक एरिया में दर्द होना, इरेगुलर पीरियड्स होना, इसी को pelvic inflammatory disease बोल देते हैं, ठीक है। कुछ जांचें की जाती हैं, जैसे कि यूरिन की जांच, पेशाब की जांच की करेंगे तो उसमें कुछ आपको इन्फेक्शन देखने को मिल जाएंगे, या अल्ट्रासाउंड करा सकते हैं, USG, उससे इन्फ्लेमेशन का पता चल सकता है, या बायोप्सी भी की जा सकती है। कई बार क्या होता है कि वहाँ पे कोई फोड़ा वगैरह भी डेवलप हो जाता है तो उसकी बायोप्सी कर सकते हैं, लेप्रोस्कोपी कर सकते हैं। इन ये सारे तरीके डॉक्टर्स अपना सकते हैं जांच के लिए। अब होता क्या है कि बहुत सी महिलाओं को PID की समस्या होती है लेकिन उनको पता ही नहीं चलता। जब उनकी समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तब उनको महसूस होता है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है। तो इसलिए हमेशा अपने शरीर के प्रति संवेदनशील रहना चाहिए कि भाई कोई भी एबनॉर्मलिटी है तो अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे कुछ टिप्स होती हैं, जैसे कि इन टिप्स के द्वारा महिला PID से बच सकती है। जैसे कि हमेशा सेफ सेक्स करना चाहिए, अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स से बचना चाहिए, मल्टीपल पार्टनर्स का से बचना चाहिए। ये तो हो गई महिला के हाथ की बात है कि भाई ये उसके हाथ में है। दूसरी बात है कि भाई प्रॉपर वेजाइना को साफ कर सकते हैं, हाइजीनिक रहें, ठीक है।
तो इन सब चीज़ों से बचा जा सकता है PID से। अब बात करेगा ट्रीटमेंट की, तो देखो ट्रीटमेंट डिपेंड करता है कि आप किस कंडीशन में जाते हैं। नॉर्मली ट्रीटमेंट की बात की जाए तो इसमें कुछ एंटीबैक्टीरियल ड्रग्स चलती हैं, जैसे कि सेफेक्सिम, एजिथ्रोमाइसिन, यही सब चलते हैं, ठीक है ना। एजिथ्रोमाइसिन और सेफेक्सिम का कॉम्बिनेशन दे सकते हैं। तो ये कुछ दिनों तक इसका कोर्स कराया जाता है महिला को, तो ये चीज़ है। उसके अलावा कुछ एंटीफंगल ड्रग्स भी दी जा सकती हैं, जा सकता है। तो ये थोड़ा सा क्या मेडिसिन के लेवल पे बात हो जाएगी। तो अगर इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट अगर आप चाहते हैं तो मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो इतना आप समझ लो कि इसमें कुछ एंटीबायोटिक्स, कुछ मल्टीविटामिन्स को ही चलाया जाता है, तो महिला को आराम मिल जाता है। और तो और दोस्तों बात की जाए कि रिस्क क्या हो सकता है Pelvic Inflammatory Disease को अगर आप सही टाइम पे ट्रीट नहीं करते हैं, हील नहीं कराते हैं, मतलब कि इलाज नहीं कराते हैं, तो क्या प्रॉब्लम आ सकती है। तो एक्टोपिक प्रेगनेंसी का डर होता है, ठीक है। एक्टोपिक प्रेगनेंसी, गर्भाशय से बाहर बच्चा ठहर जाएगा, वो कोई मतलब का नहीं होता है। और इनफर्टिलिटी भी हो सकती है, ठीक है। महिला या तो प्रेग्नेंट ही नहीं होगी, होगी तो वो एक्टोपिक प्रेगनेंसी होगी, ये चीज़ है। और अगर प्रेगनेंसी के दौरान PID हुआ तो प्रेगनेंसी में बहुत दिक्कत आती है। तो सो आई होप आप समझ गए होंगे PID के बारे में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। आप देख रहे थे gyanear द मेडिकल चैनल, मैं हूं शिवम। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।